Hello friends, स्वागत है हमारे YouTube channel Study Together With Vikas में। और फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख ही चुके हैं कि जो हमारा topic Analogy है, जिसकी हम एक क्लास कंप्लीट कर चुके हैं, आज हमारी है सेकंड क्लास। अब देखिए, हमने कुछ क्वेश्चंस पहले आपके सामने डिस्कस किए थे और आज जो हमारे कुछ क्वेश्चंस हैं Analogy के, वो आपको देखना है। ये थोड़ा डिफरेंट टाइप के हैं क्वेश्चंस, तो चलिए देखते हैं। देखिए, हमें एक पेयर दे रखा है डार्कनेस एंड लैम्प, और दूसरा पेयर हमें फाइंड आउट करना है। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, आपको ये फाइंड आउट करना है इन दोनों की जगह पर हमारा कौन सा पेयर आएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले सबसे पहले आपको इन दोनों के बीच में एक रिलेशन फाइंड आउट करना होगा। अगर आप रिलेशन फाइंड आउट कर लेते हैं तो आपको पेयर फाइंड आउट करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए, जिस तरीके से लैंप डार्कनेस को एलिमिनेट करती है, लैंप डार्कनेस को एलिमिनेट करती है, उसी तरीके से आपको इन चारों में से एक रिलेशन ढूंढना है कि सेम रिलेशन हमारा कहां पर फिट हो रहा है। देखिए, एक्सरसाइज करने से क्या थकावट दूर होती है, या पानी पीने से प्यास दूर होती है, या इलनेस जो है मेडिसिन से एंड क्लासरूम स्टडी से। तो आपको यहाँ पर जो सही रिलेशन है, परफेक्ट रिलेशन है, वो क्या है, ऑप्शन बी, पानी पीने से हमारी प्यास बुझती है। तो जो हमारा यहाँ पर रिलेशन दे रखा था, लैंप से डार्कनेस को एलिमिनेट करते हैं, सेम तरीके से या पानी पीने से हम अपनी प्यास को दूर करते हैं। तो इसमें जो हमारा सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। अब देखिए इसमें हमारा कौन सा लॉजिक यूज होने वाला है। देखिए यहां पर दे रखा है फिश, सोल, और हमसे इन दोनों की जगह पूछा है कि यहां पर हमारा कौन सा ऑप्शन इन चारों में से आएगा। तो आपको यहां पर क्या रिलेशन मिला कि फिश के ग्रुप को, या फिर आप कह सकते हो कि फिश के झुंड को क्या बोलते हैं, सोल। फिश के झुंड को बोलते हैं सोल। तो इसी तरीके से हमारा इन चारों में से कौन सा ऑप्शन यहाँ पर फिट बैठेगा। तो देखिए, ऑडियंस के ग्रुप को क्या थिएटर बोलते हैं? नहीं, ये ऑप्शन गलत। क्या शार्क के ग्रुप को स्कूल बोलते हैं? ये भी गलत। क्या एलिफेंट के ग्रुप को फॉक फ्लॉक बोलते हैं? यस, एलिफेंट जहां पर हमारे काफी ग्रुप में एलिफेंट खड़े हो उसको क्या बोलते हैं, flock. Group of elephant is called flock. तो फ्रेंड्स, हमारे जो ऑप्शन सी दे रखा है एलिफेंट फ्लॉक, ये हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा क्वेश्चन जो है फिजिक्स से रिलेटेड है। जिन स्टूडेंट्स को फिजिक्स में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है या फिर थोड़ी सी भी नॉलेज है तो इस क्वेश्चन को करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। अब देखिए यहाँ पर हमें दे रखा है एनर्जी और जूल। एनर्जी और जूल के बीच में क्या रिलेशन है? एनर्जी की यूनिट होती है जूल। अब आपको सेम रिलेशन इन चारों में से फाइंड आउट करना है कि हमारा कौन सा सही होगा। देखिए एक्स ग्राइंड, तो ये तो बिल्कुल भी इसका रिलेशन नहीं है। एक्स कट करने के काम में आती है, ना कि ग्राइंड। ग्राइंड मतलब उसे पीसना। अब देखिए एमीटर करंट, एमीटर से करंट नापा जाता है, ना कि एमीटर की यूनिट। एमीटर देखिए एमीटर तो हमारी डिवाइस होती है जिससे हम करंट को नापते हैं, और करंट की यूनिट क्या होती है? एम्पियर। ओके, अब देखिए पावर और एम्पियर, तो ये तो बिल्कुल भी सूट नहीं कर रहा है। पावर की हमारी यूनिट क्या होती है? वॉट, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत। अब बचता है आपके पास एक ही ऑप्शन, रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस को हम किसमें मेजर करते हैं? ओम में। तो हमारा ऑप्शन डी जो है रेजिस्टेंस ओम, यही हमारा ऑप्शन सही होगा। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि क्वेश्चंस कितने इजी होते हैं, आपको सिर्फ वो कंसेप्ट आना चाहिए। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमको क्या करना है, थोड़ा सा आपको देखना है यहाँ पर। देखिए सिगरेट और tobacco, coffee, caffeine, milk, bottle, cigar, filter, shoes and socks, ये आपको पेयर दे रखे हैं और ये दोनों आपको क्वेश्चन में दे रखे हैं, सिगरेट और टबैको। तो देखिए यहाँ पर हमें एक रिलेशन मिलता है इन दोनों के बीच में कि जो सिगरेट वो है, सिगरेट बनती है उसका मेन कंस्टिट्यूएंट क्या है या फिर मेन मटेरियल क्या है, टबैको। सिगरेट जो है टबैको से बनती है। तो अब आपको यहाँ पर बताना है कि इनमें सेम रिलेशन हमारे किस पेयर में फॉलो कर रहा है। तो क्या मिल्क बॉटल से बनता है? नहीं। क्या सिगार फिल्टर से बनती है? नहीं। सिगार में फिल्टर लगा रहता है बट सिगार फिल्टर से नहीं बनती है। शूज, क्या शूज सॉक्स से बनते हैं? नहीं। तो हमारा ये ऑप्शन भी गलत है। अब आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, वो है ऑप्शन ए, कॉफी। कॉफी किससे बनती है? कैफीन। तो friends option A is the right answer. क्या पूछा है देखिए, हमें रिलेशन दे रखा है चिमनी और स्मोक। तो आपको यहां से पता चल रहा होगा कि स्मोक जो है चिमनी से निकलता है, धुआं कहां से निकलता है? चिमनी में से। तो अब आपको सेम रिलेशन यहां पर देखना है। क्या केटली चाय से निकलती है? नहीं। क्या सिरेमिक क्ले से निकलता है? नहीं। क्या छत रूम से निकलती है, घर से निकलती है? नहीं, घर के ऊपर बनाई जाती है। अब देखिए क्या बुलेट गन से निकलती है? यस। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि हमारा जो रिलेशन इन दोनों में दे रखा था वही सेम रिलेशन हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना था, जो कि ऑप्शन डी में दे रखा है।
फ्रेंड्स अब देखिए ये क्वेश्चन हमारा थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है और इसमें हमारा ये कौन सा टॉपिक है, Double analogy. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अब एग्जाम में आने की पूरी पॉसिबिलिटी है। अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस को हमें कैसे सॉल्व कर रहे हैं। हमें पिछले क्वेश्चंस में क्या दे रखा था, या तो हमें पेयर दे रखा था, दूसरा पेयर पूछा था, मतलब फर्स्ट सेकंड दे रखा था, थर्ड और फोर्थ हमसे पूछा था। बट इस वाले में हमें क्या दे रखा है और क्या पूछा है। देखिए यहां पर इसका एक पूछा है, एक दे रखा है, और एक दे रखा है, एक पूछा है, मतलब फर्स्ट और फोर्थ वाला हमसे पूछा है, सेकंड और थर्ड हमें दे रखा है। तो देखिए डिस्टेंस जो है हमारा किससे रिलेटेड होता है, तो देखिए डिस्टेंस फार ये कोई मीनिंग नहीं बनता है, डिस्टेंस हम मीटर में मेजर कर सकते हैं, तो ये हमारा एक सेंस बनता है। ओके, डिस्टेंस हम मीटर में मेजर कर सकते हैं। डिस्टेंस का यूरोप से भी कोई रिलेशन नहीं है और डिस्टेंस का ट्रेवल ये भी थोड़ा सा एक रिलेशन बनता है। बट एक ये वाला जो रिलेशन है मीटर, डिस्टेंस को हम मीटर में मेजर करते हैं, ये एक हमारा रिलेशन बन रहा है। सेम रिलेशन अगर हम यहां पर फॉलो करें तो यहां पर हम क्या करेंगे कि वेट को केजी में मेजर करेंगे, डिस्टेंस को मीटर में मेजर करेंगे और वेट को केजी में। तो अब आप यहां पर देखिए फर्स्ट लाइन में हमारा ऑप्शन टू और सेकंड लाइन में हमारा ऑप्शन सी। अब आपको देखना है टू और सी इन दोनों में से कहां पर दे रखा है, तो यहां पर आप देख रहे होंगे टू और सी हमारा ऑप्शन डी में दे रखा है, जो कि हमारा बिल्कुल सही आंसर है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अब एग्जाम में आने की पूरी पॉसिबिलिटी है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब ये रहा हमारा सेकंड क्वेश्चन, हमें इसमें पता करना है कि हमारा क्या रिलेशन फॉलो कर रहा है। अब देखिए यहां पर हमें दे रखा है रूट्स और यहां पर हमें दे रखा है हाउस। ओके, रू, रूट्स और हाउस। अब हम अगर यहां पर हम देखें कि हमारा क्या रिलेशन बन रहा है, तो देखिए रूट्स फ्लावर ये भी हो, रख, हो सकता है, रूट्स ट्री ये भी हो सकता है, रूट्स ब्रांचेस, इनका कोई रिलेशन नहीं बन रहा है, और रूट का ट्रंक्स से भी डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं बन रहा है। अब अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपको एक रिलेशन यहां पर बन सकता है कि पेड़ जो है हमारा ट्री रूट्स पर ही डिपेंड करता है, मतलब रूट्स जो है इसका बेस पार्ट है, ट्री का बेस होता है रूट्स। तो यहां पर हमें एक तो रिलेशन मिल गया ट्री का रूट्स से, मतलब ट्री का बेस पार्ट क्या होता है रूट, जिस पर पूरा पेड़ टिका होता है, या फिर कह सकते हो बेस, ट्री का बेस होता है रूट। अब आपको देखना है कि हाउस का बेस क्या होता है, तो हाउस का बेस क्या वॉल्स होती है? नहीं। क्या फ्लोर होती है? नहीं। क्या प्लेटफॉर्म होता है? नहीं। तो हाउस का जो बेस होता है वो क्या होता है? फाउंडेशन। तो अब आपको यहां पर देखना है कि टू और ए, हमें किस ऑप्शन में दे रखा है। तो देखिए टू और ए जो कि हमारा ऑप्शन बी में दे रखा है। तो फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन बी जो है टू ए, ये हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। अब देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है, अब आपको देखना है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर दे रखा है ओशियन, ओशियन और स्टोन। अब देखिए ओशियन क्या, क्या ग्लेशियर से कुछ रिलेशन होता है? ओशियन का रिवर्स से तो होता है, सॉरी हाँ ओशियन रिवर्स, रिवर्स से पानी जाता है ओशियन में, बट ग्लेशियर से डायरेक्ट रिलेशन नहीं होता है। क्या ओशियन का लेक से होता है? हो सकता है। लेक हमारे छोटे होते हैं, ओशियन काफी बड़े होते हैं। क्या ओशियन का कॉन्टिनेंट से होता है? नहीं होता है। और ओशियन का रिवर से भी हो सकता है। बट एक हमें यहाँ पर लॉजिक मिला कि ओशियन है जो लेक का बड़ा फॉर्म होता है। तो चलिए यहाँ पर हम वही सेम लॉजिक यूज करते हैं और देखते हैं कि हमें यहाँ पर क्या आंसर मिल सकता है। देखिए स्टोन जो है ग्रेनाइट, ये तो एक टाइप होता है, स्टोन का टाइप होता है, पत्थर का टाइप होता है। माउंटेन ये भी नहीं। और अब देखिए यहाँ पर हमें स्टोन का क्या हमें पेबल्स से कोई रिलेशन होता है? नहीं। स्टोन का अगर हम डायरेक्ट देखें तो स्टोन का रिलेशन होता है रॉक से, रॉक। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि टू और ए हमें किस ऑप्शन में दे रखा है? टू ए हमें दे रखा है ऑप्शन बी। तो फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, जो कि आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन होगा। ये आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन, इसमें हमसे क्या पूछा है? देखिए शूज और ये हमसे पूछा है और टेबल और ये हमसे पूछा है, तो आपको इनमें से रिलेशन बताना है कि हमारा कौन सा रिलेशन एग्जिस्ट करेगा। देखिए शूज का हमारा फुट से भी रिलेशन होता है, शूज जो है सॉक्स के ऊपर पहनते हैं, हील और फैक्ट्री, फैक्ट्री शूज जो हमारे फैक्ट्री में बनते हैं। अब देखिए टेबल, ड्रॉअर, चेयर, देखिए टेबल और चेयर का तो पेयर होता है, बट टेबल का चेयर से कोई रिलेशन नहीं होता है। टेबल जो हमारी वुड से बनती है और टेबल कारपेंटर बनाता है। तो इसमें जो हमारा एक रिलेशन बन रहा है वो देखेंगे हम क्या रिलेशन है। देखिए हील जो है हमारी हील, हील हमारे शूज का पार्ट होती है। शूज जो होते हैं हमारे जूते होते हैं उसका पार्ट होते हैं ना हील। ऐसे ही हमें बताना है कि किसका पार्ट टेबल होती है। तो देखिए वुड टेबल का एक पार्ट नहीं होती है, वुड तो बनी रहती है टेबल से, और कारपेंटर भी जो है हमारा टेबल का पार्ट नहीं होता है, कारपेंटर तो टेबल को बनाता है। लेकिन हाँ हम ये जरूर कह सकते हैं कि जो ड्रॉअर हैं, ड्रॉअर जो है हमारे टेबल के अंदर होते हैं या फिर टेबल के अंदर बने रहते हैं, तो ड्रॉअर जो है हमारे टेबल का पार्ट होते हैं। तो देखिए इस वाले ब्लैंक में हमारा ये ऑप्शन आएगा और इस वाले ब्लैंक में हमारा ये ऑप्शन आएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि थ्री और ए, थ्री ए हमारा किस ऑप्शन में आ रहा है, तो वही हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि थ्री ए हमारा ऑप्शन ए में आ रहा है, तो यही हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।